नेटवर्क तथा डाटा सुरक्षा, network and data security. Cyber law की शब्दावली में डॉस का क्या अर्थ है? Denial of service. एक निश्चित पते पर किसी एब्यूजर द्वारा बार बार एक ही ईमेल संदेश भेजना क्या कहलाता है? एक निश्चित पते पर किसी एब्यूजर द्वारा बार बार एक ही ईमेल संदेश भेजना क्या कहलाता है? Email spamming. अनजान ईमेल अनुलग्नकों में को हटा दिया जाता है क्योंकि इसमें वायरस होता है जो आपके कंप्यूटर को नुकसान कर सकता है। जंक या अवांछित विज्ञापन वाले ईमेल को कहते हैं स्पैम। जब कंप्यूटर वायरस या किसी अन्य त्रुटि के कारण अचानक काम करना बंद कर दे तो उसे क्या कहते हैं? क्रैश। जब किसी अनजान प्रेषक से कोई ईमेल प्राप्त हो तो इसे बिना खोले डिलीट कर देना चाहिए। अपराधियों द्वारा यूजर की पर्सनल इंफॉर्मेशन प्राप्त करने या चोरी करने के लिए छद्म रूप धारण करने और उनके रिसोर्स को एक्सेस करने का प्रयास करता है। कौन? Identity theft. स्पैम किस विषय से संबंधित है? कंप्यूटर से। फायरवॉल का मुख्य काम क्या है? मॉनिटरिंग। प्रॉक्सी का प्रयोग किया जाता है अनधिकृत उपयोगकर्ताओं के खिलाफ सुरक्षा प्रदान करने के लिए। कुकीज कंप्यूटर पर स्टोर करती है यूजर की वेब एक्टिविटी संबंधी सूचना। किस नेटवर्क में कंप्यूटर को हैकर से इंट्रूजन या अतिक्रमण से बचाने के लिए प्रयोग किया जाता है? फायरवॉल। किसी यूजर ने किसी वेबसाइट पर कितनी बार विजिट की है इसका पता लगाने के लिए प्रयोग किया जाता है कुकीज का। इससे सुरक्षा के लिए फायरवॉल का प्रयोग किया जाता है। किससे सुरक्षा के लिए फायरवॉल्स का प्रयोग किया जाता है? अनऑथराइज्ड अटैक्स का। संचार नेटवर्क में फायरवॉल का प्रयोग किया जाता है अनधिकृत उपयोगकर्ताओं को बचाने के लिए। कंप्यूटर वायरस होता है एक द्वेषपूर्ण सॉफ्टवेयर प्रोग्राम। ऐसे वायरस जो समय बीतने पर या किसी खास तरीके को चलते हैं, क्या कहलाते हैं? टाइम बम। ऐसे वायरस जो समय बीतने पर या किसी खास तरीके को चलते हैं, क्या कहलाते हैं? टाइम बम। एक प्रोग्राम जिसमें अन्य प्रोग्रामों को संक्रमित करने की योग्यता होती है तथा जो अपनी ही प्रतियां स्वयं बनाकर दूसरे प्रोग्राम में फैल सकता है, उसे क्या कहते हैं? वायरस। कंप्यूटर वायरस एक ऐसा कंप्यूटर वायरस है जो स्वयं की प्रतिलिपि बना सके। यदि आपका कंप्यूटर स्वतः रिबूट होता है तो संभावना है कि इसमें वायरस है। यह वायरस प्रातः फ्लॉपी डिस्क ड्राइव में रह गए फ्लॉपी डिस्क से आता है। बूट सेक्टर वायरस। यह प्रातः ईमेल अटैचमेंट के जरिए कंप्यूटर तक पहुंचाया जाता है और अधिकांश नुकसान पहुंचाने के लिए डिजाइन किया जाता है वायरस को। वह कंप्यूटर वायरस जो स्वयं को किसी दूसरे कंप्यूटर प्रोग्राम से जोड़ता है, क्या कहलाता है? Trojan horse. कंप्यूटर डाटा को नष्ट करने वाला प्रोग्राम जो दूसरे कंप्यूटर को प्रभावित करने के लिए ट्रेवल कर सकता है, उसे क्या कहते हैं? वायरस। वायरस, वर्म्स और ट्रोजन हॉर्स जैसे सॉफ्टवेयर जिनमें हानिकारक प्रोग्राम होता है, उसे क्या कहते हैं? मालवेयर। वायरस से तात्पर्य है vital information resource under siege. ज्ञात सॉफ्टवेयर बग को रिपेयर करने के लिए इंटरनेट पर सामान्यतः बिना प्रभाव के मिलने वाला सॉफ्टवेयर है पैच। कंप्यूटर हैकर्स है एक व्यक्ति जो व्यक्तिगत लाभ के दूषित इरादों से कंप्यूटर सुरक्षा का पालन नहीं करता। झूठे ईमेल भेजकर या वेब पेज क्रिएट कर किसी व्यक्ति के बैंक अकाउंट, क्रेडिट कार्ड या अन्य लॉग इन सूचना प्राप्त करने की प्रक्रिया कहलाता है फिशिंग। कंप्यूटर सुरक्षा के संदर्भ में हैकर्स किस नाम से जाने जाते हैं? Black hat hackers. वह गोपनीय कोड जो कुछ प्रोग्राम में विशिष्ट प्रतिबंध करता है, क्या कहलाता है? पासवर्ड। वह गोपनीय कोड जो कुछ प्रोग्राम में प्रविष्ट प्रतिबंधित करता है, उसे पासवर्ड कहते हैं। पासवर्ड के प्रयोग के उप, उपयोगकर्ता गोपनीयता बरकरार रख सकते हैं। वह गुप्त कोड जो कुछ सुरक्षित प्रोग्राम में यूजर को एक्सेस प्रदान करता है, क्या कहलाता है? पासवर्ड। स्पैम स्पैम को पहचान कर उसे दूर करने वाला प्रोग्राम कहलाता है एंटी स्पैम प्रोग्राम। हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर का समूह जो किसी कंप्यूटर या कंप्यूटर नेटवर्क में अनधिकृत उपयोगकर्ताओं का प्रवेश रोकता है, उसे क्या कहते हैं? फायरवॉल। कंप्यूटर फायरवॉल है सॉफ्टवेयर और या हार्डवेयर जो प्राइवेट नेटवर्क को पब्लिक नेटवर्क से अलग करता है। यह हार्ड डिस्क के बूट सॉफ्टवेयर को इंगित कर बूट सॉफ्टवेयर के महत्वपूर्ण भाग को संक्रमित करता है, उसे बूट वायरस कहते हैं। अपनी गलती पहचान बताकर, अपनी गलत पहचान बताकर किसी गोपनीय सूचना को प्राप्त करने का प्रयास करना क्या कहलाता है? फिशिंग ट्रिप। वह व्यक्ति जो अपनी विशेषता का प्रयोग, सॉरी, वह व्यक्ति जो अपनी विशेषज्ञता का उपयोग दूसरे व्यक्तियों के कंप्यूटर से गोपनीय सूचना प्राप्त करने या नुकसान पहुंचाने के लिए करता है, उसे क्या कहते हैं? हैकर। किसी व्यक्ति के अंगुलियों के निशान के आधार पर एक्सेस या प्रवेश नियंत्रण कहलाता है जैविक की पहचान। लॉग इन नेम तथा पासवर्ड का वेरिफिकेशन करने के लिए या वेरिफिकेशन की प्रक्रिया क्या कहलाती है? ऑथेंटिकेशन। यह संख्याओं और वर्णमाला का एक मिश्रण है जिसका प्रयोग यूजर अकाउंट एक्सेस करने के लिए यूजर नेम के साथ किया जाता है, उसे क्या कहते हैं? पासवर्ड। अपराधियों द्वारा कंप्यूटर से डिलीट या डैमेज की गई फाइलों को पुनः प्राप्त करने की विशेषज्ञता कहलाती है कंप्यूटर फॉरेंसिक। नेटवर्क सुरक्षा में डब्ल्यूईपी का क्या अर्थ है? वायर्ड इक्विवेलेंट प्राइवेसी। एक विशेष डिजिटल कोड जिसे किसी फाइल या ईमेल संदेश के साथ जोड़ा जाता है ताकि प्रेषक की पहचान स्थापित की जा सके तथा यह सुनिश्चित किया जा सके कि फाइल या मैसेज हस्ताक्षर के पश्चात परिवर्तित नहीं किया जा सकता, उसे कहते हैं डिजिटल हस्ताक्षर। एक ऐसी टेक्स्ट फाइल जो वेब सर्वर आपके कंप्यूटर पर रख सकता है, उसे क्या कहते हैं? कुकीज। इंटरनेट के उपयोग ईमेल संदेश के स्टोरेज एरिया को क्या कहते हैं? मेल बॉक्स। उस फाइल को क्या कहते हैं जो ईमेल से जुड़ी होती है और ईमेल प्राप्त करने वालों को भेजी जाती है? अटैचमेंट। ईमेल का प्रेषक टेक्स्ट संदेश को बोल्ड, इटैलिक आदि के साथ फॉर्मेट करना चाहे तो किसका प्रयोग करना चाहिए? रिच टेक्स्ट फॉर्मेट का। ईमेल एड्रेस में शामिल होता है प्रयोक्ता के नाम के बाद डोमेन नाम। नई प्राप्त हुई ईमेल स्टोर की जाती है इनबॉक्स।
नई प्राप्त हुई ईमेल स्टोर की जाती है किसमें? इनबॉक्स में। आपके ईमेल खाते को होस्ट करने वाले कंप्यूटर को क्या कहते हैं? Email client. Email attachment क्या होता है? किसी दूसरे प्रोग्राम का डॉक्यूमेंट जो ईमेल के साथ जोड़कर भेजा जाता है। अधिकांश ईमेल प्रोग्राम किसी ईमेल के निम्नलिखित दो भागों को अपने आप पूरा कर लेते हैं, फ्रॉम और डेट। ईमेल एड्रेस को याद रखने से बचने के लिए यूज किया जाता है एड्रेस बुक। ईमेल एड्रेस का चार्ट नहीं हो सकता। स्पेस। कुछ प्रमुख निःशुल्क ईमेल सेवा प्रदाता है Hotmail, Rediffmail, Yahoo mail, Gmail. किसी ईमेल एड्रेस में होता है यूजर आईडी या साइन तथा ईमेल सेवा प्रदाता का नाम। ईमेल का पूरा नाम इलेक्ट्रॉनिक मेल। सीसी क्या है? एक से अधिक व्यक्ति को ईमेल की कार्बन कॉपी भेजना। ईमेल है कंप्यूटर नेटवर्क के माध्यम से संदेशों तथा फाइलों को एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर तक भेजना। ईमेल भेजना समान है पत्र लिखने के लिए। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के लिए उपकरणों का कंप्यूटर से संलग्न हो जरूरी है। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के लिए इन उपकरणों का कंप्यूटर से संलग्न जरूरी है। माइक्रोफोन, स्पीकर और वेब कैमरा। दूरस्थ कंप्यूटर में दूरस्थ कंप्यूटर के लॉग इन में मदद करता है टेलनेट। टेलनेट का अर्थ क्या है? Telephone network. कंप्यूटर नेटवर्क में एएसपी का विस्तारित रूप क्या है? Application service provider. Internet की सेवा जो वीडियो ऑडियो वार्तालाप प्रदान करती है क्या कहलाती है? Video conferencing. चैटिंग क्या है? एक real time conversation. Video conferencing क्या है? दूर संचार प्रौद्योगिकी का उपयोग करते हुए वीडियो कॉल का परिचालन। टेलनेट है एक टेक्स्ट आधारित कंप्यूटर प्रोटोकॉल। वीओआईपी का विस्तारित रूप क्या है? Voice over internet protocol. Internet पर वस्तुओं का व्यापार कहलाता है ई ट्रेडिंग। ब्लॉग शब्द दो शब्दों का संयोजन है, वेब प्लस ब्लॉग।
कंप्यूटर इंटरनेट का प्रयोग करते हुए सामानों की खरीद बिक्री या व्यापार की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? ई कॉमर्स। क्लासरूम ना जाकर इंटरनेट तथा कंप्यूटर के ज़रिए अध्ययन के लोकप्रिय तरीकों को क्या कहते हैं? ई लर्निंग। इंटरनेट के इस्तेमाल के समय फुल स्क्रीन व्यू के लिए प्रयुक्त की बोर्ड कमांड है एफ इलेवन। फ़ाइल के स्थानांतरण और मैसेज आदान प्रदान करने के लिए उपयोगी सेवा है ईमेल। ईमेल में मैसेज जिन्हें बनाया गया है पर भेजा नहीं गया है, उसे क्या कहते हैं? ड्राफ्ट मैसेज या ड्राफ्ट फोल्डर में वो मैसेज सेव हो जाता है। एक ऑनलाइन डिस्कशन ग्रुप जो जीवंत संवाद स्थापित करता है उसे क्या कहते हैं? Group chat. कंप्यूटर का उपयोग कर इंटरनेट पर लोगों के बीच स्थापित रियल टाइम टेलीफोन संवाद कहलाता है इंटरनेट टेलीफोनी। ईमेल भेजने व प्राप्त करने के लिए प्रयुक्त प्रोटोकॉल है S M T P, simple mail transfer protocol. Multimedia यह पोर्ट साउंड कार्ड को विशेष प्रकार के संगीत उपकरणों से जोड़ता है, उसे क्या कहते हैं? MIDI. Audio, video, text, animation और ग्राफिक्स का मिश्रण क्या कहलाता है? मल्टीमीडिया। एम पी ई जी का पूरा नाम क्या है? Moving motion picture. किन फाइलों का एक्सटेंशन नाम डॉट एम पी जी होता है? वीडियो। मल्टीमीडिया में सम्मिलित हो सकता है टेक्स्ट, ग्राफिक्स, एनिमेशन, ऑडियो और वीडियो। वीडियो मैसेज में हम क्या भेज सकते हैं? Video clip. कंप्यूटर में एक ही समय पर एक से अधिक माध्यमों के प्रयोग का तरीका क्या कहलाता है? मल्टीमीडिया। मोशन पिक्चर क्लिप में बदलाव करने के लिए किस प्रकार का सॉफ्टवेयर प्रयोग किया जाता है? Video editing software. Digital photo और स्कैन किए गए इमेज को dot B M P, dot J P G, dot G I F आदि जैसे एक्सटेंशन के साथ किस रूप में स्टोर किया जाता है? बिटमैप ग्राफिक्स में। वीडियो प्रोसेस जो चित्रों को स्टोर और प्रोसेस करता है किसमें होता है? वीजीए तथा मेमोरी में। चित्र को कंप्यूटर में स्टोर करने के लिए प्रचलित फाइल फॉर्मेट कौन सी है? जेपीईजी।
माइक्रोसॉफ्ट विंडो आसानी से समझे जा सकने वाले इंस्ट्रक्शन को कहते हैं यूजर फ्रेंडली। यदि आप विंडो 98 को विंडो एक्सपी में बदल दें तो आप वास्तव में करते हैं अपग्रेड। विंडो एमई में एमई का अर्थ क्या है? मिलेनियम। हायरार्किकल हायरार्किकल स्ट्रक्चर बनाते हुए फोल्डर के भीतर रह सकता है सब फोल्डर। यद्यपि विंडो में एक ही समय में कोई प्रोग्राम खोले जा सकते हैं, कई प्रोग्राम खोले जा सकते हैं, तथापि इसमें सक्रिय प्रोग्राम हो सकता है केवल एक। यूजर किसी डॉक्यूमेंट को जो नाम देता है उसे कहते हैं फाइल नेम। छोटा ग्राफिकल चित्र जो आपके स्क्रीन पर एक एप्लीकेशन फाइल या फोल्डर को निरूपित करता है क्या कहलाता है? आइकन। कंप्यूटर मेमोरी में फाइलों को स्टोर कर ऑर्गेनाइज किया जाता है उसे क्या कहते हैं? फोल्डर्स। कंप्यूटर मेमोरी में फाइलों को स्टोर कर ऑर्गेनाइज किया जाता है किसमें? फोल्डर में। किसी सेव किए गए डॉक्यूमेंट को कहते हैं फाइल। किसमें फाइल नेम और संभवतः डायरेक्टरी का फोल्डर होता है फाइल स्पेसिफिकेशन में। यह स्क्रीन पर एक सिंबल होता है जो डिस्क, डॉक्यूमेंट या प्रोग्राम को रिप्रेजेंट करता है और उसे आप सेलेक्ट कर सकते हैं, उसे क्या कहते हैं? आइकन। कंप्यूटर मॉनिटर का आयताकार क्षेत्र जो प्रोग्राम डाटा, दस्तावेज या सूचना आदि को प्रदर्शित करता है क्या कहलाता है? विंडो। कंप्यूटर में डॉट एक्सएलएस एक्सटेंशन का प्रयोग किया जाता है एक्सेल फाइल करने के लिए। कंप्यूटर बंद या रीस्टार्ट किए बिना पेरिफेरल डिवाइस निकालने या जोड़ने को कहते हैं प्लग एंड प्ले। स्क्रीन पर दिखने वाले कमांड्स की सूची कहलाते हैं ग्राफिकल यूजर इंटरफेस। कंप्यूटर पर एक आयताकार क्षेत्र जो चालू प्रोग्राम और सूचनाओं को दर्शाता है उसे क्या कहते हैं? विंडोज। विंडो में ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन का उदाहरण आइकन। इस आइकन को डिलीट कर देने पर भी मूल एप्लीकेशन फोल्डर या फाइल मेमोरी में बना रहता है, उसे क्या कहते हैं? Shortcut icon. File name extension का प्रयोग होता है फाइल टाइप।
फ़ाइल नेम एक्सटेंशन का प्रयोग होता है फ़ाइल टाइप आइडेंटिफाइड करने के लिए। इस फ़ाइल फॉर्मेट का उपयोग डाटा कंप्रेशन और आर्काइविंग के लिए किया जाता है। किस फ़ाइल फॉर्मेट का उपयोग डाटा कंप्रेशन और आर्काइविंग के लिए किया जाता है? डॉट जिप का। वह डाटा फ़ाइल जिसे कंप्यूटर द्वारा परिवर्तित, कंप्रेस या मैनिपुलेट नहीं किया गया है, उसे क्या कहते हैं? Raw file. Word document का डिफ़ॉल्ट फ़ाइल एक्सटेंशन नाम होता है डॉट डीओसी। सभी डिलीट की गई फ़ाइल चली जाती है रिसाइकल बिन में। उस स्क्रीन को क्या कहते हैं जो कंप्यूटर को ऑन करने पर प्रकट होती है और उसमें सभी आइकन दिखते हैं? डेस्कटॉप थाउज़ेंड। डेस्कटॉप पर तारीख व समय प्रदर्शित होते हैं टास्क बार पर। कंप्यूटर डेस्कटॉप का अर्थ है डिजिटल विजिबल स्क्रीन। विंडोज़ तथा ऑफ़िस प्रोग्राम में किसी डॉक्यूमेंट का नाम डिस्प्ले होता है टास्क बार और टाइटल बार दोनों पर। आप अपनी पर्सनल फ़ाइल या फोल्डर को रखते हैं माई डॉक्यूमेंट में। कंप्यूटर में किसी फ़ाइल को अक्सर कहा जाता है डॉक्यूमेंट। किसी खुले हुए विंडो को आइकन में छोटा कर देना कहलाता है मिनिमाइज। किसी डॉक्यूमेंट में पेज के ऊपर, किसी डॉक्यूमेंट में पेज में ऊपर या नीचे जाने को कहते हैं स्क्रॉल। विंडो करने का अर्थ है, विंडो मैक्सिमाइज करने का अर्थ है विंडो को इतना एक्सपेंड करना कि वह डेस्कटॉप में फिट हो जाए। कंप्यूटर सिस्टम की वह विशेषता जिससे स्क्रीन पर किसी बड़े डॉक्यूमेंट के किसी भाग को देखा जा सकता है। कंप्यूटर सिस्टम की वह विशेषता जिसे स्क्रीन पर किसी बड़े डॉक्यूमेंट के किसी भाग को देखा जा सकता है स्क्रॉल करने पर। सारे स्क्रीन पर विंडो को डिस्प्ले करने वाले बटन को कहते हैं मैक्सिमाइज। कंप्यूटर टूल बार में छोटे छोटे आउटलाइंड क्षेत्र होते हैं जो आम तौर पर प्रयुक्त होने वाले कमांड के लिए शॉर्टकट प्रदान करते हैं, उन्हें क्या कहते हैं? बटन। वर्तमान में चल रहे प्रोग्राम का आइकन डिस्प्ले करता है जिस पर क्लिक करने से विंडो ऊपर आती है, टाइटल बार। जब कंप्यूटर पर कोई नया प्रोग्राम इंस्टॉल किया जाता है तो यह किस मेन्यू से जुड़ता है? ऑल प्रोग्राम मेन्यू से। प्रोग्राम में ऑप्शन की सूची जो यह बताती है कि उस प्रोग्राम में क्या है, मेन्यू।
यदि आप कोई मेन्यू खोले और बिना कोई ऑप्शन सेलेक्ट किए उसे बंद करने के लिए मेन्यू टाइटल को फिर से क्लिक करें या एस्केप बटन दबाएँ। विंडो में काम करते समय उपस्थित विकल्पों की सूची प्रदर्शित करता है मेन्यू बार। कंप्यूटर में उपलब्ध विकल्पों की सूची को कहा जाता है ऑप्शंस। बटन और मेन्यू का समूह जो आमतौर पर प्रयुक्त कमांड को जल्दी से एक्सेस करने की सुविधा प्रदान करता है उसे क्या कहते हैं? टूल बार। किसी मेन्यू में आगे उपलब्ध विकल्पों की सूची दर्शाता है pull down menu. Computer menu एक भाग है यूजर इंटरफेस का। कंप्यूटर मेन्यू में होता है कमांड्स की सूची। दायां माउस बटन क्लिक करने पर दिखता है एक special menu. Computer sorry software में कमांड और ऑप्शन की सूची होती है टूल बार में। नया डॉक्यूमेंट बनाने के लिए फाइल मेन्यू पर कमांड होता है कौन सा? न्यू। माइक्रोसॉफ्ट विंडो में हेल्प मेन्यू स्थित होता है स्टार्ट बटन पर। यह मेन्यू किसी ऑब्जेक्ट तक पहुँचने या कंप्यूटर स्टार्ट करने की अनुमति देता है स्टार्ट मेन्यू। यह सामान्यतः टाइटल बार के नीचे उपस्थित होता है तथा विकल्पों की सूची प्रदर्शित करता है मेन्यू बार। विंडोज एक्सप्लोरर में किसी फोल्डर का कंटेंट देखने के लिए उस पर राइट क्लिक करते हैं। किसी फाइल के कंटेंट को देखने के लिए उस फाइल पर माउस द्वारा दो बार लेफ्ट क्लिक अर्थात डबल क्लिक करें। पहले से सेव किए गए डॉक्यूमेंट जो स्क्रीन पर प्रदर्शित करने के लिए कमांड है उसे क्या कहते हैं? ओपन। डाटा को किसी लॉजिकल आधार पर व्यवस्थित करना क्या कहलाता है? सॉर्टिंग। कंप्यूटर स्क्रीन पर प्रदर्शित होने वाला प्रतीक या प्रश्न जो यूजर को कुछ एक्शन लेने के लिए बताता है prompt dialog box. Windows operating system में अलर्ट दिखाई देता है डायलॉग बॉक्स। मॉनिटर और हार्ड डिस्क ड्राइव जैसे पावर हंग्री कंपोनेंट को आइडल रखने का पर कंप्यूटर चल जाता है स्टैंड बाय में। मॉनिटर और हार्ड डिस्क ड्राइव जैसे पावर हंग्री कंपोनेंट को आइडल रखने पर कंप्यूटर चल जाता है स्टैंड बाय मोड में। इसे मुख्य रूप से पावर सेविंग के लिए डिजाइन किया गया है, जो वर्तमान में चल रहे डॉक्यूमेंट और प्रोग्राम को हार्ड डिस्क में सेव करता है तथा कंप्यूटर को ऑफ कर देता है। हाइबरनेट। विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम में हाइबरनेट का अर्थ है रनिंग एप्लीकेशन को बंद किए बिना कंप्यूटर शट डाउन करना। कंप्यूटर, टेलीविज़न आदि इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस में स्लीप मोड का उद्देश्य है बिजली की खपत कम करना।
माउस से किसी ऑब्जेक्ट की प्रॉपर्टीज देखने के लिए करते हैं राइट क्लिक। कंप्यूटर में हार्ड डिस्क की प्रॉपर्टीज को देखकर पता लगाया जाता है कि डिस्क में कितनी मात्रा तक जगह का इस्तेमाल हो गया और कितनी जगह खाली है। कंप्यूटर पर फाइल्स, फोल्डर्स तथा ड्राइव्स दिखता है तथा फाइल हायरार्की के भीतर एक लोकेशन से दूसरे में नेविगेट करना आसान बताता है। विंडोज एक्सप्लोरर। एक डायरेक्टरी के अंदर विद्यमान डायरेक्टरी कहलाती है सब डायरेक्टरी। स्टोरेज डिस्क की मुख्य डायरेक्टरी को कहते हैं रूट डायरेक्टरी। फ़ाइल का नाम बदलने के लिए प्रयुक्त प्रोसेस को कहते हैं रीनेमिंग। फ़ाइल का नाम बदलने के लिए प्रयुक्त प्रोसेस को कहते हैं रीनेमिंग। सेव या सेव एज कमांड के लिए कौन सा मेन्यू चुना जाता है? File menu. किसी डॉक्यूमेंट को पहली बार सेव करने के किस ऑप्शन का प्रयोग करते हैं? सेव एज का। गटर मार्जिन क्या होता है? प्रिंट करते समय पेज की बाइंडिंग साइड में जोड़ा गया मार्जिन। गटर मार्जिन क्या होता है? प्रिंट करते समय पेज की बाइंडिंग साइड में जोड़ा गया मार्जिन। मौजूदा डॉक्यूमेंट में किसी भिन्न नाम से सेव करना हो तो सेव एज कमांड का प्रयोग करें। किसी डॉक्यूमेंट में किसी डॉक्यूमेंट को प्रिंट करने के लिए कीबोर्ड कमांड है कंट्रोल प्लस पी। किसी डॉक्यूमेंट को प्रिंट करने के लिए कौन सा मेन्यू सेलेक्ट किया गया है? फ़ाइल। यह कमांड कमांड कंप्यूटर पर बनाए गए हैं डॉक्यूमेंट को स्क्रीन पर प्रदर्शित करती है तथा कागज़ पर आउटपुट के लिए प्रिंटर को भेजती है, उसे क्या कहते हैं? प्रिंट। प्रिंट आउट लेने से पहले डॉक्यूमेंट को देखने के लिए प्रयोग किया जाता है प्रिंट प्रीव्यू। किसी डॉक्यूमेंट में मार्जिन निर्दिष्ट करने के लिए सिलेक्ट करें फ़ाइल मेन्यू में पेज सेटअप को। किसी पेज पर कितने मार्जिन होते हैं? चार, top, bottom, left, right. Microsoft Office में पोर्ट्रेट और लैंडस्केप है page orientation. Portrait page layout में लैंडस्केप की अपेक्षा प्रति लाइन कम करैक्टर प्रिंट होता है। विंडोज़ प्रोग्राम में किसी डॉक्यूमेंट को प्रिंट करने के लिए किस मेन्यू का प्रयोग करते हैं? प्रिंट मेन्यू का। टेक्स्ट और अन्य डाटा को किस टेम्पररी एरिया में स्टोर किया जाता है ताकि उसे उसी या किसी अन्य प्रोग्राम में किसी दूसरी जगह पेस्ट किया जा सके, क्या कहलाता है? क्लिपबोर्ड।
किसी डॉक्यूमेंट को एडिट करने का अर्थ है जिस डॉक्यूमेंट को आपने बनाया है या पहले से मेमोरी में सेव है उसे पढ़ना और फिर उसे परिवर्तित करना या गलत तरीके को ठीक करना। डेल कमांड का प्रयोग किया जाता है सिलेक्टेड आइटम डिलीट करने के लिए। एक प्री डिजाइन डॉक्यूमेंट जिसमें फॉन्ट, लेआउट तथा बैकग्राउंड होता है उसे क्या कहते हैं? टेम्पलेट। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस या माइक्रोसॉफ्ट वर्ड। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस या माइक्रोसॉफ्ट वर्ड। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का निजी सूचना प्रबंधक आउटलुक। वह प्रोग्राम जिसमें लिखित डॉक्यूमेंट तैयार करने, उसे स्टोर करने और उसमें संशोधन करने की सुविधा रहती है word processor. Word processing software का प्रयोग किसके निर्माण के लिए किया जाता है? डॉक्यूमेंट के। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड है एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर प्रोग्राम। कंप्यूटर में किसी वर्ड डॉक्यूमेंट को create, edit, format, store, retrieve और प्रिंट करने के लिए प्रोग्राम है word processing. MS Word program प्रयोग किया जाता है टेक्स्ट डाटा संशोधन हेतु। किसी डॉक्यूमेंट में पिक्चर या टेक्स्ट आदि डालने के लिए प्रयोग किया जाता है इंसर्ट मेन्यू। फॉन्ट और स्टाइल बदलने के लिए किस मेन्यू का प्रयोग किया जाता है? फॉर्मेट का। इस कमांड में आप वर्तमान स्क्रीन या प्रोग्राम को छोड़ सकते हैं। एग्जिट। कंप्यूटर में पहले से तैयार डॉक्यूमेंट में संशोधन करना या मौजूदा डॉक्यूमेंट में कंटेंट में परिवर्तित करना क्या कहलाता है? एडिट। बना लिए गए डॉक्यूमेंट को एडिट करने का अर्थ है डॉक्यूमेंट में परिवर्तन या करेक्शन करना। प्रयोक्ता किस मेन्यू से टूल बार या चयन कर सकता है? View menu. प्रिंट होने पर डॉक्यूमेंट कैसा दिखेगा इसे जानने के लिए प्रयोग करें print preview option. Office assistant है एक एनिमेटेड कैरेक्टर जो सहायता व सुझाव उपलब्ध कराता है। एम एस वर्ड प्रोग्राम में कंट्रोल प्लस एन का प्रयोग किया जाता है नया डॉक्यूमेंट खोलने के लिए। कमांड की सूचना या कमांड की सूचियाँ को जो स्क्रीन पर प्रकट होती है उसे क्या कहते हैं? मेन्यू। जिसमें बटन और मेन्यू दोनों शामिल हैं और जो अधिक प्रयोग होने वाले कमांड प्रदान कराता है उसे क्या कहते हैं? Tool bar.
वर्ड डॉक्यूमेंट के किसी कॉलम में टेक्स्ट प्रायः अलाइन होते हैं लेफ्ट। किसी पेज पर डॉक्यूमेंट या एलिमेंट्स के फिजिकल अरेंजमेंट को कहते हैं फॉर्मेट। किसी डॉक्यूमेंट को कंप्यूटर स्क्रीन पर ऊपर, नीचे या दाएं बाएं ले जाने के लिए प्रयोग होता है scroll bar. Zoom control slider स्थित रहता है status bar. Zoom control slider स्थित रहता है स्टेटस बार में। किसी डॉक्यूमेंट में कुल पेज संख्या और वर्तमान में कर्सर की पेज संख्या बताता है स्टेटस बार। किसी डॉक्यूमेंट में टेक्स्ट टाइप करते समय इंटर की का प्रयोग किया जाता है पैराग्राफ के अंत में। वर्ड प्रोसेसर प्रोग्राम की वह विशेषता जो किसी चित्र या डायग्राम को टेक्स्ट में घेरने में सक्षम बनता है text wrap. Word processor program की कौन सी विशेषता किसी पैराग्राफ में प्रत्येक लाइन के अंत में इंटर की दबाए बिना टेक्स्ट टाइप करना संभव बनाता है? Word wrap. MS Word program में वर्ड रैप विशेषता किसी लाइन के अंत में टाइप किए गए शब्द को स्वतः अगली लाइन में भेज देता है। एमएस वर्ड प्रोग्राम में वर्ड रैप विशेषता किसी लाइन के अंत में टाइप किए गए शब्द को स्वतः अगले लाइन में भेज देता है। यदि डॉक्यूमेंट में दोनों तरफ से यदि डॉक्यूमेंट में दोनों तरफ के हाशिए सीधे और सम हो तो इसका अर्थ है कि डॉक्यूमेंट में जस्टिफिकेशन। पेज पर शब्द किस रूप में दिखेंगे, यह निर्धारित करता है टेक्स्ट फॉर्मेटिंग पर। वर्ड प्रोसेसिंग में अक्षरों की अलग अलग शैलियों को कहते हैं फॉन्ट। वर्ड डॉक्यूमेंट में वाक्य के लिए फॉन्ट का चुनाव करना हो तो फॉर्मेट मेन्यू में फॉन्ट सिलेक्ट करें। वर्ड प्रोग्राम में सिलेक्टेड टेक्स्ट को सेंटर अलाइन करने के लिए की बोर्ड शॉर्टकट है control plus E. Word program में स्टाइल्स का प्रयोग किया जाता है डॉक्यूमेंट को डॉक्यूमेंट को फॉर्मेट करने में। डॉक्यूमेंट में टेक्स्ट की लाइनों के बीच वर्टिकल स्पेस की मात्रा निर्धारित करता है line spacing. MS Office program में कंट्रोल प्लस you command करता है सिलेक्ट किए गए टेक्स्ट को अंडरलाइन।
करने में। वर्ड डॉक्यूमेंट में किसी शब्द या वाक्य का फॉन्ट बदलने के लिए चुने फॉर्मेट मेन्यू में फॉन्ट विकल्प। वर्ड डॉक्यूमेंट में किसी शब्द या वाक्य का फॉन्ट बदलने के लिए किसे चुनते हैं? फॉन्ट मेन्यू में फॉन्ट विकल्प। टेक्स्ट स्टाइल, अलाइनमेंट और साइज चेंज करने का बटन डिस्प्ले कराता है फॉर्मेटिंग टूलबार। डॉक्यूमेंट में या डॉक्यूमेंट के अपीयरेंस को चेंज करने से संबंध वर्ड प्रोसेसिंग टास्क है फॉर्मेटिंग। डॉक्यूमेंट के अपीयरेंस को चेंज करने से संबंध वर्ड प्रोसेसिंग टास्क है फॉर्मेटिंग। स्क्रीन पर ब्लिंकिंग प्रतीत जो यह दर्शाता है कि अगला कैरेक्टर कहाँ पर दिखेगा, उसे क्या कहते हैं? कर्सर। स्क्रीन पर ब्लिंकिंग प्रतीत जो दर्शाता है कि अगला कैरेक्टर कहाँ पर दिखेगा, उसे क्या कहते हैं? कर्सर। जब हम डॉक्यूमेंट को स्क्रॉल करते हैं तो क्या मूव नहीं होता? Insertion point. Word में पेज मार्जिन बदल सकते हैं रूलर पर मार्जिन सीमाओं को ड्रैग कर। टेक्स्ट डॉक्यूमेंट में आपकी वर्तमान पोजीशन दिखाता है कर्सर। वर्ड में जब पैराग्राफ को इंडेंट किया जाता है तो टेक्स्ट मार्जिन के संबंध में अंदर सरक जाता है। किसी डॉक्यूमेंट में कंप्यूटर स्क्रीन पर ब्लिंक करने वाला सिंबल क्या कहलाता है? कर्सर। एमएस ऑफिस में काम करते समय डॉक्यूमेंट के अंत में जाने के लिए कमांड है कंट्रोल प्लस इंड। किसी टेक्स्ट डॉक्यूमेंट में पंक्ति के आरंभ में जाने के लिए प्रयुक्त की है होम। मार्जिन हेडर और फुटर के साथ छपे हुए पेज का कंटेंट कैसा दिखेगा, यह जानने के लिए क्या प्रयोग किया जाता है? पेज लेआउट है। पेज लेआउट व्यू है। क्लिक एक्सेल टूल बार पर स्थित यह बटन आपको अपने ताज़ा कमांड या एक्टिविटी को कैंसिल करने की सुविधा प्रदान कराता है, उसे क्या कहते हैं? अंडू। एमएस ऑफिस प्रोग्राम में अंतिम कार्य को अंडू करने के लिए कीबोर्ड कमांड है कंट्रोल प्लस जेड।
किसी डॉक्यूमेंट में किसी शब्द को ढूंढने और उसके स्थान पर सही शब्द डालने के लिए कमांड है find and replace. Word program में control plus F shortcut key का प्रयोग होता है फाइंड और रिप्लेस डायलॉग बॉक्स खोलने के लिए। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के वर्ड प्रोग्राम में रिप्लेस ऑप्शन उपलब्ध है एडिट मेन्यू पर। वह टेक्स्ट जो पेज के बॉटम में प्रिंट होता है उसे क्या कहते हैं? फुटर। वह टेक्स्ट जो पेज के बॉटम में प्रिंट होता है उसे फुटर कहते हैं। किसी डॉक्यूमेंट के प्रत्येक पेज पर शीर्षक, पेज नंबर जैसी सूचना डालने के लिए प्रयोग किया जाता है हेडर और फुटर का। वर्ड प्रोग्राम की वह विशेषता जो स्पेलिंग आदि की सामान्य त्रुटियों का स्वतः पता लगाकर उसे ठीक कर लेता है उसे क्या कहते हैं? Auto correct. Word wrap की विशेषता है कि यह आवश्यकता पड़ने पर टेक्स्ट को अगली लाइन में स्वतः भेज देता है। किसी पेज के मार्जिन और टेक्स्ट के बीच का स्थान कहलाता है इंडेंट। किसी डॉक्यूमेंट में टेक्स्ट की लाइनों के बीच वर्टिकल स्पेस की मात्रा कहलाती है लाइन स्पेसिंग। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में कंट्रोल प्लस जेड कमांड प्रयुक्त होती है अंडू करने के लिए। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में कंट्रोल प्लस एन कमांड नया दस्तावेज खोलती है। टूल बार पर कौन सा कमांड डॉक्यूमेंट को वेब पेज के रूप में दिखाता है? Web layout view. जब किसी सूचना को डॉक्यूमेंट से कट या कॉपी किया जाता है तो उसे अस्थायी तौर पर रखा जाता है क्लिपबोर्ड पर। सेलेक्ट किए गए टेक्स्ट के सभी अक्षरों को कैपिटल लेटर में बदलने के लिए चेंज केस या चेंज डायलॉग बॉक्स में बटन दबाएं अपर केस। किसी वर्ड डॉक्यूमेंट में एंड विंडो खोलने के लिए की शॉर्टकट है F5। किसी वर्ड डॉक्यूमेंट में फाइंड विंडो खोलने के लिए कीबोर्ड शॉर्टकट कौन सी है? F5। किसी डॉक्यूमेंट में पेज का ऊपरी हिस्सा कहलाता है हेडर।
एमएस वर्ड डॉक्यूमेंट में किसी शब्द के नीचे लाल लहर का निशान दर्शाता है स्पेलिंग की त्रुटि। किसी डॉक्यूमेंट में कोई पैराग्राफ, वाक्य या शब्द डिलीट करने के लिए प्रयोग किया जाता है highlight and delete. Word document में पेज ब्रेक इंसर्ट करने के लिए विकल्प है इंसर्ट पेज ब्रेक या control plus enter. Microsoft Word में किसी शब्द को माउस द्वारा सेलेक्ट करने के लिए उसे क्लिक किया जाता है दो बार। समग्र डॉक्यूमेंट को एक साथ सेलेक्ट करने के लिए प्रयोग किया जाता है control plus A. Word processing में सेलेक्ट किए गए किसी पैराग्राफ या आइटम को एक स्थान से दूसरे स्थान में ले जाने का सबसे सही तरीका है कट एंड पेस्ट। किसी डॉक्यूमेंट को उसके मूल स्थान से डिलीट किए बिना दूसरे स्थान पर ले जाना क्या कहलाता है? कॉपी और पेस्ट। यदि आप किसी फ़ाइल को कॉपी और पेस्ट करते हैं तो मूल फ़ाइल में कोई परिवर्तन नहीं होगा और नई फ़ाइल क्रिएट हो जाती है। एमएस ऑफ़िस प्रोग्राम में कॉपी किए गए कंटेंट को डॉक्यूमेंट में पेस्ट करने के लिए कौन से कीबोर्ड है? Control plus V. Windows program में कट या कॉपी की गई वस्तु को प्रयोग से पूर्व रखा जाता है क्लिपबोर्ड में। जैसे ही आप डॉक्यूमेंट, पैराग्राफ या पिक्चर बनाते हैं, आपका कंप्यूटर डाटा को होल्ड करता है क्लिपबोर्ड में। कट या कॉपी किए गए डॉक्यूमेंट को इंसर्शन पॉइंट पर डालना क्या कहलाता है? पेस्ट। जब हाईलाइट किए गए किसी टेक्स्ट को कॉपी किया जाता है तो टेक्स्ट की एक प्रतिलिपि क्लिप बोर्ड पर स्टोर कर ली जाती है। किसी डॉक्यूमेंट की पृष्ठभूमि में बना चित्र या टेक्स्ट कहलाता है वाटरमार्क। इस कमांड का प्रयोग करने से टेक्स्ट या ग्राफिक्स अपने स्थल या अपने स्थान से हट जाती है तथा क्लिप बोर्ड पर स्टोर हो जाती है ताकि उसे बाद में किसी अन्य जगह पेस्ट किया जा सके। कट। प्रोफेशनली डिज़ाइन किए गए एक एम्प्टी डॉक्यूमेंट में, जिसमें फॉन्ट, लेआउट तथा बैकग्राउंड होता है तथा जिसे प्रयोक्ता की ज़रूरतों के हिसाब से बदल दिया जाता है, उसे क्या कहते हैं? टेम्पलेट। प्रेजेंटेशन में नई स्लाइडों को इंसर्ट करने के लिए कीबोर्ड पर प्रेस करें control plus M. Word application program को क्लोज करने के लिए किया जाता है अल्ट प्लस एफ़ फोर या फ़ाइल ग्रेटर देन क्लोज या फ़ाइल ग्रेटर देन एग्जिट या विंडो में एक्स बटन। आरएफटी का पूरा नाम क्या है? Rich text format. MS Office में ऑफ़िस असिस्टेंट एक एनिमेटेड कैरेक्टर जो सहायता या सुझाव देता है। सम सॉरी माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल, इसमें सम का formula sum B one is to B eight, उदाहरण है फार्मूला का। वर्कशीट में कॉलम और रो के इंटरसेक्शन को कहते हैं सेल। स्प्रेडशीट प्रोग्राम में एक नंबर जिसे हम कैलकुलेशन में प्रयोग करते हैं उसे कहते हैं वैल्यू। वह प्रोग्राम जो पैसे के लेन देन का ट्रैक रखने और बजट बनाने के लिए क्लिक्यूलेटर की क्ल्यूलेटर की तरह काम करता है स्प्रेडशीट। एक्सेल में दो या अधिक सेल को एक सेल में मिलाने की क्रिया कहलाती है मर्ज सेल। एक्सेल वर्कशीट में डाटा को ऑर्गेनाइज किया जाता है रो और कॉलम में। एक्सेल वह प्रोग्राम है जिसका प्रयोग किया जाता है स्प्रेडशीट तैयार करने के लिए। एक्सेल में एक्टिव सेल का कंटेंट कहाँ दिखा देता है? फार्मूला बार पर। एक्सेल में किसी सेल की पहचान होती है सेल एड्रेस से। एक्सेल चार्ट में प्रत्येक वेरिएबल के लिए केवल एक वैल्यू रिप्रेजेंट करता है फ़ंक्शन। एमएस एक्सेल में फार्मूला बार का प्रयोग किया जाता है फार्मूला डालने के लिए, सेल में डाटा डालने और फार्मूला एडिट करने के लिए। एक्सेल प्रोग्राम में फार्मूला का सूत्र प्रारंभ होता है डैश इक्वल टू चिन्ह से। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल फाइलों का डिफ़ॉल्ट व्यू होता है नॉर्मल व्यू का। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल फाइलों का डिफ़ॉल्ट व्यू होता है नॉर्मल व्यू। खुली हुई दो या अधिक एक्सेल फाइलों में एक फ़ाइल से दूसरे फ़ाइल तक जा सकते हैं कैसे? कंट्रोल प्लस टैब द्वारा। किसी नए एम एस एक्सेल फ़ाइल में संभवतः कितने वर्कशीट होते हैं? तीन। स्प्रेडशीट में रो और कॉलम इंटरसेक्शनल कहलाता है। सेल। एक्सेल में एक्टिव सेल होता है वर्तमान सेल। किस खास विशेषता के माध्यम से एक्सेल डाटा के परिणामों की डायनेमिकली गणना की जाती है। फार्मूला व फ़ंक्शन की। एक्सेल में वर्कबुक कलेक्शन है वर्कशीट का। एक्सेल विंडो के बटन में दिखता है शीट टैब पर। वर्कशीट में सेलेक्ट किए गए टेबल में प्री डिफाइंड लेआउट को एक्सेल की कौन सी विशेषता एनेबल करता है? Auto format. Excel में या एक्सेल के एक रो में इंसर्ट पॉइंट को एक सेल से दूसरे सेल में जाने के लिए कीबोर्ड बटन है टैब। एक्सेल में यह एक प्री रिकॉर्डेड एक्सेल में यह एक प्री रिकॉर्डेड और बिल्ट इन फार्मूला है जो जटिल गणनाओं के लिए शॉर्ट कट प्रदान करता है। फ़ंक्शन की। आंशिक रूप से पूरी की गई वर्कबुक को क्या कहते हैं जिसमें फार्मूला और फॉर्मेटिंग होती है पर डाटा नहीं? टेम्पलेट्स। एक्सेल डॉक्यूमेंट में प्रयुक्त सेल को इनके सेल एड्रेस से जाना जाता है, जो होता है सेल का रो और कॉलम लेवल। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के एक्सेल प्रोग्राम की इस विशेषता में औसत, अधिकतम, न्यूनतम और योग जैसी गणना करने का फ़ंक्शन शामिल होता है। कैलकुलेट। वर्कशीट का बेसिक यूनिट जिसमें आप एक्सेल में डाटा इंटर करते हैं उसे क्या कहते हैं? सेल। एक्सेल के एक रो में इंसर्शन पॉइंट को पहले सेल में ले जाने के लिए प्रेस करें होम पेज। किसी व्यापारी के ग्राहक इन्वेंट्री तथा पेरोल रिकॉर्ड्स को स्टोर करने के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है वर्कशीट। स्प्रेडशीट प्रोग्राम में सेल एक आयताकार बॉक्स होता है जिसे परिभाषित किया जाता है रो और कॉलम के इंटरसेक्शन के रूप में। एक्सेल प्रोग्राम में एक वर्कशीट है। एक्सेल प्रोग्राम में एक वर्कशीट से दूसरी वर्कशीट पर जाने के लिए प्रयोग करते हैं शीट टैब। स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर के स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर के प्रयोग में उपलब्ध आंकड़ा समष्टि की सबसे छोटी इकाई है सेल।
एमएस एक्सेल में रो और कॉलम का संग्रह जो मूल पाठ तथा संख्याओं को धारण करता है, क्या कहलाता है? वर्कशीट। एमएस एक्सेल में किसी एक सेल या सेल के समूह का डाटा मिटाने के लिए सेल को सेलेक्ट कर डिलीट बटन दबाएं। किसी सेलेक्ट किसी एक्सेल वर्कशीट में पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन डालने के लिए प्रयोग करते हैं edit greater than paste special. Excel के किसी सेल में फार्मूला का परिणाम कहलाता है डिस्प्ले वैल्यू। एमएस एक्सेल में इंसर्शन पॉइंट को डॉक्यूमेंट के पहले सेल में लाने के लिए की बटन है। एमएस एक्सेल में इंसर्शन पॉइंट को डॉक्यूमेंट के पहले सेल में लाने के लिए कीबोर्ड बटन है control plus home. Excel program में इंटरसेक्टिंग कॉलम और रो का अक्षर और अंक होता है सेल एड्रेस पर। एक्सेल प्रोग्राम में इंटरसेक्टिंग कॉलम और रो का अक्षर और अंक होता है किसमें? सेल एड्रेस में। Thank you, subscribe my channel.